एक किलो भर प्रोटीन का डब्बा खा लोगे तो 500 से 700 ग्राम तक प्रोटीन आपकी बॉडी एब्जॉर्ब, लोग कहते हैं 30 ग्राम प्रोटीन एक बार में एब्जॉर्ब होगा, क्या 40 होगा, क्या 20 होगा, क्या 500 ग्राम तक भी एब्जॉर्ब हो सकता है। अगर आप 500 किलो गेहूँ लाके घर पे रख लेंगे तो अकेले तो खा नहीं सकते, अल्टीमेटली वेस्ट तो होगा ही। सो आपकी खपत भी देखी जरूरी है। पॉइंट इसके एब्जॉर्प्शन के बाद भी और आपकी बॉडी में खून में जाने के बाद भी आपके वेस्ट हो सकता है प्रोटीन। हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। बहुत सारे वीडियोस आपने इंटरनेट पे, यूट्यूब पे देखे होंगे जो कि प्रोटीन के बारे में बात करते हैं कि आपको इतना प्रोटीन खाना चाहिए, आपको उतना प्रोटीन खाना चाहिए, एक बार में इतना ही प्रोटीन एब्जॉर्ब होता है या आ, आपकी बॉडी तो सारा एब्जॉर्ब कर लेती है, कुछ वेस्ट नहीं होता है। कोई कहता है यूरिन से निकल जाता है, कोई कहता है पॉटी से निकल जाता है, कोई कहता है बॉडी में बहुत लिवर, डॉक्टर कहते हैं लिवर किडनी डैमेज हो जाता है। तो व्हाट इज हैपनिंग, यहाँ पर हो क्या रहा है, कितना प्रोटीन खाना चाहिए? आपके ट्रेनर्स या आपके वो कहते हैं कि भाई दो तीन चार ग्राम पर केजी बॉडी वेट आप खाइए, और कोई कहता है, डॉक्टर्स कहते हैं वन ग्राम पर केजी बॉडी वेट खाओ, कोई कहता है zero point four gram per KG body, point six gram पर, कितना खाना है और क्या प्रोटीन वेस्ट हो रहा है जो एक्स्ट्रा खा रहे हैं, what happens inside the body, what exactly happens, आज इसको समझते हैं। क्या बॉडी में कहीं प्रोटीन स्टोर होता है, यूज होता है तो कहाँ कहाँ होता है, सब कुछ आज समझेंगे। थोड़ा पेशेंस और थोड़ा ध्यान, कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स मेडिकल स्टूडेंट्स को अच्छे से समझ में आएंगे, वो मैं सिंप्लीफाई कर दूंगा, डोंट वरी। सो क्वेश्चन क्या है, will your body absorb more than 30 gram protein per meal? How much protein per day आप will put more stress on your liver kidneys, and can taking a very high protein diet, ज़्यादा मतलब 30 ग्राम 40 gram protein per meal lead to protein wastage from urine और एनीवेयर, और how much protein should you actually take per meal per day और फॉर मैक्स बेनिफिट and minimum wastage. तो ये हमारे चार मेन सवाल हैं, मुद्दे हैं। समझने वाली बात यह है कि प्रोटीन जब भी आप खाते हैं, किसी प्रकार का फूड हो, थोड़ा बहुत प्रोटीन होता है, और कार्बोहाइड्रेट्स का डाइजेशन माउथ में शुरू हो जाता है, प्रोटीन का नहीं। प्रोटीन का डाइजेशन स्टमक से शुरू होता है और स्मॉल इंटेस्टाइन में pancreatic enzymes, trypsin, chymotrypsin, carboxy peptidase, elastase, सारे एंजाइम्स और बहुत से एंजाइम, बहुत से स्टेप्स होते हैं जिसका ऑब्जेक्टिव सिर्फ एक होता है, बड़े बड़े प्रोटीन मॉलिक्यूल्स को पेप्टाइड और फिर छोटा अमाइनो एसिड, जैसे कार्बोहाइड्रेट टूट के ग्लूकोज बनता है, प्रोटीन टूट के अमाइनो एसिड्स बनते हैं, अमाइनो एसिड तक तोड़े ताकि वो आपके खून में जा सके, एब्जॉर्ब हो सके। अल्टीमेटली सारी बॉडी को तो खून लेके जाएगा, ठीक है। सो, और मसल पे खून लेके जाएगा। तो यहाँ पर सारे एंजाइम्स यूज होते हैं। एंजाइम्स कौन बनाता है? आपकी गट के, जीआई ट्रैक्ट के, इंटेस्टाइन के एपिथेलियल अंदर के जो सेल्स होते हैं वो बनाते हैं। ओके, इसमें अमाइनो पेप्टाइडेज, पेप्टाइडेज, बहुत सारे एंजाइम्स। अब इसको हम समझते हैं, यहाँ पर है गाइटन एंड हॉल की मेडिकल फिजियोलॉजी की टेक्स्ट बुक, जो क्या बोलती हैं, कुछ कॉन्सेप्ट बता रही हैं। अगर आपको दिख नहीं रहा तो मैं बता दूंगा। सो ये बताती हैं कि जब ये डाइजेस्ट होकर टूट टूट के नीचे तक इंटेस्टाइन तक पहुंच जाता है, तो वहां पर आपके इंटेस्टाइन के ल्यूमन मतलब आपके इंटेस्टाइन के जो अंदर से खून में जाने के लिए पहले उनको इंटेस्टाइन के सेल में जाना होता है। वहाँ पे जाने के लिए, अंदर घुसने के लिए कम से कम सात अलग अलग प्रकार के ट्रांसपोर्टर्स हैं। ये है एक इंटेस्टाइनल सेल जिसमें अलग अलग ट्रांसपोर्टर से ये तीन और दो अलग अलग डाइपेप्टाइड, ट्राइपेप्टाइड एंड मोनोपेप्टाइड, यानी एक तीन प्रकार से होते हैं मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए। There can be single amino acid, two dipeptides यानी दो अमाइनो एसिड जुड़े हुए या तीन अमाइनो एसिड जुड़े हुए अंदर घुसते हैं। अंदर पे उस सेल के अंदर, this is a enterocyte epithelial cell, ये एपिथेलियल सेल के अंदर वो साइटोसोलिक डाइजेशन होता है, मतलब और ज्यादा उसको दो तीन जुड़े हुए हैं तो उसको और तोड़ा जाता है और वो सिंगल सिंगल अमाइनो एसिड जो है सेल से बाहर आते हैं। बाहर आने के लिए ये सात और ट्रांसपोर्टर्स हैं जिसमें फैसिलिटेड डिफ्यूजन, मतलब केवल एक पाइपलाइन बनी हुई है प्रोटीन की जिससे अमाइनो एसिड जा रहे हैं, फैसिलिटेड डिफ्यूजन है और कई सारे अलग अलग प्रकार के ट्रांसपोर्टर्स हैं। अभी यहाँ पर मैंने कुछ हाईलाइट कर रखा है, यहाँ क्या लिखा हुआ है, approximately 50% of digested protein comes from ingested food, 25% of protein from digestive juices and 25% from desquamated mucosal cells. मतलब जो आपके इंटेस्टाइन के अंदर की लेन लाइन होती है सेल्स की, वो 25% आप एब्जॉर्ब कर लेते हैं हर रोज। 25% आप अपने इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, उसकी स्क्वैमस सेल्स, उसका म्यूकस सेल्स जो हैं वो डैमेज होकर अंदर एब्जॉर्ब हो जाते हैं हर रोज। तो जो आप टोटल प्रोटीन आपकी बॉडी में आ रहा है टोटल, वो 50% केवल उसमें डाइजेस्टेड Proteins होती हैं, 25% डाइजेस्टिव जूसेस एंड एंजाइम्स, जो अभी ये सब एंजाइम्स की बात करी ये भी Proteins हैं। 2 से 5% ऑफ प्रोटीन आपके स्मॉल इंटेस्टाइन से डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन एस्केप कर जाता है, मतलब वो वैसा का वैसा नीचे उतर जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन से नीचे लार्ज इंटेस्टाइन में, और लार्ज इंटेस्टाइन में कोलोन में वहाँ पर आपके बैक्टीरिया या जो गट बैक्टीरिया उसे डाइजेस्ट करते हैं और वहाँ अमोनिया बनाते हैं, इसलिए गैस बनती है। कई लोग कहते हैं मुझे प्रोटीन खाने के बाद गैस बनती है, क्योंकि उनके बॉडी वो उतना प्रोटीन में भी एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही या उनमें किसी प्रकार के डाइजेस्टिव एंजाइम की कमी है। एविडेंस क्या सजेस्ट करता है कि जो ये सेल के अंदर साइटोसोलिक डाइजेशन होता है एंटेरोसाइट के अंदर, वहाँ के पेप्टिडेज एक्टिविटी ब्रश बॉर्डर की या म्यूकस सेल की वो इंक्रीज हो जाती है अगर आपने आधा इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन पार्ट, थोड़ा बहुत इंटेस्टाइन काट दिया, या अगर आप स्टार्वेशन पे जाते हो, खाना नहीं खाते हो, तो वहाँ पर उसकी साइटोसोलिक डाइजेशन की एक्टिविटी कम हो जाती है, स्लो हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि खाना आ नहीं रहा बाहर से। जब खाना नहीं आ रहा तो वो जल्दी जल्दी अंदर छोड़ना अमाइनो एसिड का कम कर देता है। जल्दी जल्दी अंदर छोड़ना कम क्यों करेगा? क्योंकि याद रखो 25% खुद के सेल्स को वो अंदर तोड़ तोड़ के भेज रहा है, तो वो जब अंदर नहीं खाना है तो वो अपने सेल्स थोड़े बनाएगा, इसलिए वो अंदर छोड़ना बंद करके अपने सेल्स में यूज करने लग जाते हैं to make sure that. And अगर अंदर कमी हो तो अपने सेल्स नया बना के अंदर देंगे, अगर बाहर से नहीं आ रहे तो। So what does that mean? Small intestine में खुद के ऊपर से अंदर अमाइनो एसिड्स या प्रोटीन देने की क्षमता होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन का वजन आपके एक एडल्ट के अंदर केवल एक से डेढ़ किलो तक का है, केवल एक से डेढ़ किलो का होता है स्मॉल इंटेस्टाइन। ये एक से डेढ़ किलो मसल, connective tissue, blood vessel, बहुत सारे स्ट्रक्चर और वहाँ के फ्लूइड को मिला के इतना वजन होता है। तो वाई वजन स्मॉल इंटेस्टाइन पूरी बॉडी के 70 किलो 80 किलो के आदमी के हिसाब से बहुत ना के बराबर छोटा ऑर्गन है। तो अकेला आपकी बॉडी के लिए कुछ नहीं कर सकता है, पूरी बॉडी के मसल्स को अमाइनो एसिड अकेला वो नहीं प्रोवाइड कर सकता, ना ही वो स्टोर कर सकता। और बहुत छोटे से फ्रैक्शन है टोटल बॉडी के सेल्स में, अमाइनो एसिड पूल होता है पूरी बॉडी के सेल्स में, इंडिविजुअल उन सेल्स के लिए उनको अमाइनो एसिड दिए जाते हैं कि ये लो भाई अपने इस घर का खर्चा निकालो, यानी आपके घर का खर्चा, आपका खुद का खर्चा अमाइनो एसिड का। तो आप अपने घर के खर्चे को दूसरों के घर पे नहीं यूज करते, तो वो सेल इंडिविजुअली जो अमाइनो एसिड ले लेता है वो तभी बॉडी को बाहर देगा जब वो डिस्ट्रॉय होगा, वो तभी आपका डिस्ट्रॉय होगा, तब उसके मसल्स उसके लेयर्स यूज होंगे मसल दूसरी बॉडी के लिए। तो बॉडी क्या करती है, इसलिए कई बॉडी से सेल डिस्ट्रॉय करती है, अमाइनो एसिड लेती है, मसल डिस्ट्रॉय करती है, अमाइनो एसिड लेती है, इंटेस्टाइन डिस्ट्रॉय करती है, अमाइनो एसिड लेती है, अमाइनो एसिड स्टोर नहीं करती, बनाती जाती है, प्रोटीन बनाती है, मसल बनाती है, स्ट्रक्चर बनाती है, स्किन बनाती है, ये बनाती है, वो बनाती है। इसलिए अगर आप कम अमाइनो एसिड खाते हैं तो आपके बाल झड़ने बंद हो जाते हैं, आपकी चमड़ी अच्छी नहीं रह जाती, आपके हेयर लॉस होते हैं, क्योंकि बॉडी को दूसरे इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर बनाने, इंटेस्टाइन बनाना है, बाल नहीं बनाना, right. So that's why it's important to take proteins, ठीक है। Now let's come on to the other point. कितना एब्जॉर्ब हो सकता है? Absorption from small intestine each day, क्या क्या कर सकते हैं? Several hundred grams of carbohydrate, कोई लिमिट ही नहीं है, हंड्रेड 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 हंड्रेड, एक, एक किलो दो किलो कार्बोहाइड्रेट एब्जॉर्ब कर सकते हैं। फैट का हंड्रेड और मोर ग्राम्स तक फैट एब्जॉर्ब हो सकता है, 50 से 100 ग्राम अमाइनो एसिड एब्जॉर्ब हो सकता है और 50 से 100 ग्राम आयन एब्जॉर्ब हो सकते हैं और 7 से 8 लीटर एब्जॉर्ब हो सकता है पानी। मैं ये जो बात हो रही है ये एक ऑन एन एवरेज आप रोज करते हैं, 50 से 100 ग्राम अमाइनो एसिड आप हर रोज एब्जॉर्ब करते हैं, चाहे आप खा रहे हो नहीं खा रहे हो, क्योंकि इंटेस्टाइन्स भी है, डाइजेस्टिव जूसेस भी है, और 25-30 ग्राम तो बॉडी में कहीं ना कहीं 10 ग्राम 20 ग्राम 30 ग्राम एक अच्छा बैलेंस डाइट खा रहे हो, वेजिटेरियन हो तो भी आ जाता है। पॉइंट आता है हाई प्रोटीन पे जाने के लिए, but the point here is ये absorption capacity normal small intestine की बहुत कम बताई गई है। स्मॉल इंटेस्टाइन में अगर कोई देगा तो वो इससे ज्यादा, यानी each day as much as several kilograms of carbohydrate, kilograms भी एब्जॉर्ब कर सकती है। 500 ग्राम, आधा किलो चर्बी आप एब्जॉर्ब, अगर आप 1 लीटर तेल पी लोगे तो आधा किलो तक वो एब्जॉर्ब हो सकता है, और अगर आप एक किलो भर, एक किलो भर प्रोटीन का डब्बा खा लोगे तो 500 से 700 ग्राम तक प्रोटीन आपकी बॉडी एब्जॉर्ब, लोग कहते हैं 30 ग्राम प्रोटीन एक बार में एब्जॉर्ब होगा क्या, 40 होगा क्या, 20 होगा क्या, 500 ग्राम तक भी एब्जॉर्ब हो सकता है। 500 ग्राम तक भी एब्जॉर्प्शन की बात ही नहीं कर रहे हैं, absorption is not the point, point is के एब्जॉर्प्शन के बाद भी आप, आपकी बॉडी में खून में जाने के बाद भी आपके वेस्ट हो सकता है प्रोटीन। खून में चला जाना वेस्ट, यानी घर पे आ गया अनाज, अगर घर पे आ गया आपके, दैट डजंट मीन कि घर पे आने के बाद वेस्ट नहीं होगा, है ना। अगर आप 500 किलो गेहूं लाके घर पे रख लेंगे तो अकेले तो खा नहीं सकते, अल्टीमेटली वेस्ट तो होगा ही। सो, आपकी खपत भी देखी जरूरी है, लाना भी देखना जरूरी है, इस हिसाब से लाना जरूरी होता है। सेम वे इसमें अमाइनो एसिड उतना डालना जरूरी जितना यूज हो रहा है, कितना यूज हो रहा है जानने के लिए बने रहो, समझाते हैं। तो 500 से 700 ग्राम तक भी प्रोटीन आपकी बॉडी एब्जॉर्ब कर लेगी, अंदर डाल देगी खून में, है ना, क्योंकि वहां कोई बटन नहीं है कि रोको, डाल दी जाएगी, तोड़ता जाएगा एंजाइम, डालती जाएगी, तोड़ते तोड़ते अगर वो डाइजेस्टेड प्रोटीन है जल्दी चलाएगा, अनडाइजेस्टेड है तो जितना डाइजेस्ट कर पाई कर पाई, नहीं तो नीचे जाएगा, नीचे आपके गट बैक्टीरिया फर्मेंट करके लैट्रिन में, नहीं तो गैस बनाएंगे, ब्लोटिंग करेंगे।
सो लार्ज इंटेस्टाइन, अब पानी की बात करें तो 20-20 लीटर तक पानी एब्जॉर्ब हो सकता है, लार्ज इंटेस्टाइन और एब्जॉर्ब कर सकता है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं। और ये कोई, ये कोई रेफरेंस की बात करो कि 2010 की गाइटन है मेडिकल फिजियोलॉजी, और जो दूसरा था वो गाइटन एंड हॉल है 2021 की मेडिकल टेक्स्ट बुक है, सबसे लेटेस्ट गाइड है ये, और ये one of the bibles of medical physiology माना जाता है। एक और मैंने हाईलाइट किया, within minutes virtually all the last dipeptides and tripeptides are digested into the final stage to form single amino acid and then they pass through the other side of the enterocyte hence into the blood. Within minutes अगर एक बार सेल के अंदर गया वो फटाफट यूज होने शुरू हो जाते हैं, सपासप आपके ब्लड में जाते हैं, या फिर इंटेस्टाइन उसे यूज करता है कि भाई चलो मैं अपने आप को वापस रीजनरेट करूं, ठीक। So that is the thing. On an average हमने ये देख लिया कौन सा कितना कितना वजन होता है, कितना उसका ये होता है। अब बाकी अमाइनो एसिड पूल जो होता है वो इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में होता है। इंट्रासेलुलर फ्लूइड का मतलब है बॉडी के सारे सेल्स के अंदर का टोटल अमाउंट ऑफ पानी। तो आपके शरीर के वजन का 50% हिस्सा इंट्रासेलुलर वेट होता है, समझे? और उतने में आपके अमाइनो एसिड भरे पड़े हैं, यानी कि आपके एक पूरे इंडिया के अंदर हर इंसान के हर घर में कितना पैसा है घर के अंदर, ठीक, वो पैसा या अनाज के। एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड यानी ब्लड, ब्लड बॉडी के अंदर ब्लड प्लस जो सेल्स के इन बिटवीन थोड़ा बहुत फ्लूइड होता है या दूसरे कंपोनेंट है, फ्लूइड कंटेनेंट है, वो केवल 20% ऑफ टोटल बॉडी वेट है। तो 20% आपकी खून में या कह लीजिए घूमता है, 50% आपके सेल्स में रहता है, और ये बॉडी वेट 50% ऑफ बॉडी वेट एक इंट्रासेलुलर फ्लूइड, यानी कि अगर 70 किलो का इंसान है 35 किलो उसकी इंट्रासेलुलर फ्लूइड होगा प्लस उसका ब्लड होगा। तो as compare to this small intestine is just एक डेढ़ किलो, एक डेढ़ किलो में कितना अमाइनो एसिड स्टोर हो जाएगा? I mean this nothing to nothing like amino acid storage there. हाँ, वो बहुत ज़्यादा उसका यूसेज है, उसका यूसेज बहुत ज़्यादा है, फटाफट यूज फटफट जाता, फटफट यूज फटफट जाता है, वो ट्रेन स्टेशन जैसा है, राइट? घर घर घर, अब स्टेशन पे ट्रेन रुकती थोड़ी है, ऐसा है। So that's the thing. So how much protein can your um, enterocyte accommodate? Very little. There is very little which they can accommodate, but it will depend upon a lot of things. अंदर कितना प्रोटीन है, बॉडी को कितनी नीड है, आपने कितना खाया, आपके इंटेस्टाइन्स कितना रीजनरेट हो पाए, तो कैपेसिटी इसकी डिफरेंट होती है। ट्रांसपोर्टर्स है कि नहीं है, और टूटे कि नहीं, ग्रेडियंट कैसा है, अंदर अंदर ज़्यादा है प्रोटीन सेल्स के अंदर, तो एंटेरोसाइट्स जो बोलेंगे कि अभी अंदर मत लाओ, तो ज़्यादा यूज करेंगे खुद को बिल्ड करने के लिए। अंदर कम है तो क्या करेंगे, खुद को बाद में बनाएंगे अंदर, तो उसको कहते हैं protein sparing action of gut. Protein वो स्पेयर कर देता है कि मैं नहीं यूज करूंगा, बॉडी में कम है, बॉडी के वाइटल ऑर्गन्स चलते रहें, इसलिए बाल बनाने के लिए नहीं देगा वो अंदर, ठीक है, वो देगा वाइटल ऑर्गन्स बनते रहें, तो प्रोटीन स्पेयरिंग एक्शन होता है कि हम अपने नहीं बनाएंगे, पर बनाएंगे, कभी ना कभी तो आएगा, खाना तो खाओगे, कभी तो आएगा, तो बनाएंगे। प्रोटीन स्पेयरिंग ऑफ फंक्शन भी होता है गट में। फिर बात आती है amino acid pool. Amino acid जाता कहाँ है? ब्लड में, एक्स्ट्रा सेलुलर, इंट्रासेलुलर फ्लूइड सबको मिला के, और जो दिन भर प्रोटीन का ब्रेकडाउन बनना, ब्रेकडाउन बनना होता रहा, तो ब्रेकडाउन हो गए जितने मसल टूट के, जितने सेल्स टूट के, जितने इंटरनल ऑर्गन्स में टूट टूट के जो अमाइनो एसिड्स खून में आते हैं, ब्लड में आते हैं, वो टिश्यू प्रोटीन टूट के भी अमाइनो एसिड पूल में आते हैं। और primary role amino acid pool का है कि वापस टिश्यूज बने, और जो प्रोटीन होते हैं नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स है, कार्बोहाइड्रेट में नाइट्रोजन नहीं होता, और नाइट्रोजन बॉडी में एक्स्ट्रा नहीं रहना चाहिए। दैट्स वाई कभी भी बॉडी को या तो बनाना है या फिर निकाल देना है। बॉडी रख नहीं सकती प्रोटीन खून के अंदर, खून के अंदर भर के नहीं रख सकती, या तो उसे यूज करेगी, मसल बनाएगी, टिश्यूज बनाएगी, सब बन गया तो निकाल देगी।
Proteins can not be stored, ये समझ लो। कहाँ से जाता है? तो स्मॉल इंटेस्टाइन में हमने देख लिया, डाइजेस्ट होकर स्मॉल इंटेस्टाइन में अमाइनो एसिड आ गया, वहाँ से चला गया सिस्टमिक सर्कुलेशन में। सिस्टमिक सर्कुलेशन में सबसे पहले हेपेटिक वेन में जाने से, सिस्टमिक सर्कुलेशन जाने के बाद लिवर में जाता है। लिवर में कई सारे फंक्शंस होते हैं। अमाइनो एसिड से, कुछ अमाइनो एसिड से एनर्जी बना सकते हैं। मतलब मान लो आप ग्लूकोज नहीं ले रहे, आप प्रो और भाई मैं तो प्रोटीन प्रोटीन खाऊंगा, तो लिवर का काम बढ़ जाएगा। उसे अमाइनो एसिड से प्लाज्मा प्रोटीन भी बनाना है जो खून में जाए, और ग्लूकोज भी बनाना है, ओके, और फिर आपके बॉडी को देना है। बॉडी के एक एक टिश्यू जाएंगे, ग्रोथ रिपेयर, अपने अपने एनर्जी, एंजाइम्स, हार्मोन्स उससे बनाएंगे। फिर उसके बाद वो चीज़ किडनी में भी जाती है और ब्लड में भी जाती है। हर एक जगह body can use amino acids या प्रोटीन फॉर एनर्जी। यस, वो एनर्जी के लिए यूज कर सकते हैं, ग्लूकोज बना सकते हैं, कीटोन्स बना सकते हैं। और इस कीटोन्स बनाने में बॉडी जब एनर्जी के लिए अमाइनो एसिड यूज करती है, मसल बिल्डिंग के लिए नहीं कर रही। ग्लूकोज से एनर्जी निकालना बॉडी के लिए इजी है, अमाइनो एसिड से एनर्जी निकालना डिफिकल्ट है। कीटोन बनता है, यूरिया बनता है, टॉक्सिक वेस्ट प्रोडक्ट बनता है urea. It's an endotoxin. That means your proteins are getting wasted for energy, which can be easily gained by glucose. If you are taking less glucose, more protein, your body will use your protein for energy. Energy या फिर स्टोरेज, ग्लूकोज से बना के फैट बना देगी, ये भी होता है। Proteins can be stored as fat ultimately, पर उसके लिए बॉडी को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बॉडी को उससे, और बाय प्रोडक्ट भी निकलेगा ammonia, urea. Urea urea cycle में किडनी से जाके एक्सक्रीट होगा। तो इनडायरेक्टली अगर बहुत ही ज्यादा अमाइनो एसिड लेते हैं तो वो ज्यादा अमोनिया बनाएगा। आप उसके बारे में बात भी करते हैं। चलो लेट्स अंडरस्टैंड। केमिकली कार्बोहाइड्रेट और लिपिड्स को छोड़ के आपके प्रोटीन के अंदर नाइट्रोजन होता है। तो एक्स्ट्रा अगर अमाइनो एसिड्स हैं वो डायरेक्ट एक्सक्रीट नहीं हो सकते। जो आपके मोशन में निकल गए अभी पाँच परसेंट वाले, मान लो आपने बड़ा बड़ा पीस खा लिया किसी चीज का, बिना चबाए अंदर ले लिया, तो वो तो वैसे ही निकल गया, वो भी वेस्टेज है, ठीक है, क्योंकि डाइजेशन मतलब तोड़ना, ठीक है, वो तोड़ ही नहीं पाया तो निकल गया। पर जो यहाँ अंदर चला गया वहां से भी मेटाबोलाइट्स यानी कि वो बनाए गए ग्लूकोज के fatty acid, ketone bodies. Fatty acid मतलब फैट बना सकता है, ग्लूकोज बना सकता है, कीटोन बॉडी बना सकता है और मेटाबॉलिक फ्यूल जैसा एनर्जी के लिए यूज कर सकता है। इसको समझते हैं, समझो ये बहुत इंपॉर्टेंट बैकग्राउंड डायग्राम है ये। जब आप खाते हैं तो 50 से 100 ग्राम तक फूड से आता है, हमने देखा ऑन एन एवरेज हर आदमी है तो ऑल्दो डाइजेशन में तो एब्जॉर्प्शन में 500 ग्राम तक कर सकते हो, बट 50 ग्राम तक मिनिमम आदमी कर ही लेता है। और प्रोटीन सिक्रीशन हमने देख लिया कि बॉडी में हो रहा है जो 50 ग्राम मान लीजिए, तो रिअब्जॉर्प्शन जो हो जाता है 150 ग्राम तक हो गया मान लो। तो बेसिकली ये अच्छी वैल्यू लेके एक अच्छी आइडियल डाइट पे, और 10 ग्राम पर डे इंटेस्टाइन से नीचे आपका वेस्ट भी हो रहा है, 10 ग्राम पर डे आपका वेस्ट हो रहा है मोशन में, इसलिए ब्लोटिंग भी हो रही है। तो आपने 150 ग्राम पर डे आपके सेल्स में अमाइनो एसिड पूल में कहाँ एब्जॉर्ब होके गया, ब्लड में, एक्स्ट्रा इंट्रासेलुलर फ्लूइड में, जिसे हम अमाइनो एसिड पूल में कहते हैं। जैसे एवरेज मात्रा आपकी बॉडी की ग्लूकोज की होती है ना 120, वैसी एवरेज मात्रा अमाइनो एसिड पूल की मानी गई कि 100 ग्राम के आसपास अमाइनो एसिड पूल, अब किसी का वो 100 से high protein, highest protein diet में जाएगा तो अमाइनो एसिड पूल की मात्रा वो 120 हो सकती है, 130 हो सकती है, 150 हो सकती है, और किसी की बहुत लो हो सकती है, बट एवरेज 100 है अच्छी मात्रा में। इनसे क्या होता है, 100 ग्राम अमाइनो एसिड पूल से याद रखिए आपका लिवर जो है वो कई सारे de novo amino acid amino acid बना सकता है, नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड बना सकता है, वो भी आपके इसी पूल में डालेगा लिवर। और फिर जब ये अमाइनो एसिड बन जाएंगे और एक्सेस अमाइनो एसिड होंगे, याद रखिए दिस विल गेट डिग्रेडेड. जितना होता है, कितना डिग्रेड होता है, मान लीजिए आप पचास डेढ़ सौ खा रहे हो तो पचास सौ रखना है, तो 50 से 100 ग्राम पर डे आपकी बॉडी एक्सेस डिग्रेड करती है, क्या बनाती है? ग्लूकोज, लिपिड्स यानी फैट, कीटोन्स, यूरिया, और ये यूरिया किडनी में जाता है, ग्लूकोज से एटीपी बनती है। तो ये पूरा एक्सेस अमाइनो एसिड्स आपके यूज हो रहे हैं, which is not for muscle building, muscle building के लिए नहीं यूज हो रहे, बॉडी को जिंदा रखने के लिए यूज हो रहे हैं। यहाँ पर नॉर्मली भी होते हैं 50 से 100 ग्राम पर डे, पर अगर ये मात्रा बढ़ जाती है, लोग आप 150 ग्राम की जगह 200 ग्राम, 300 ग्राम, 400 ग्राम प्रोटीन खाते हैं, तो डिग्रेडेशन यानी वेस्टेज भी बढ़ेगा, याद रखो। तो आपकी वेस्टेज भी बढ़ रही है, तो ये जो कन्वर्शन हो रहा है, everything is happening in your liver and kidneys. So liver and kidney पे थोड़ा स्ट्रेस तो आएगा, आएगा कि नहीं? वो स्ट्रेस बढ़ता जाएगा। तभी कई लोगों की लिवर किडनी खराब होती है तो बोलते हैं कि प्रोटीन मत खाओ या ज़्यादा मत खाओ। और यस, बहुत ही अत मात्रा में लेने से चार चार पाँच पाँच छः छः आठ आठ ग्राम पर के जी बॉडी वेट लेने से लिवर किडनी खराब भी हो सकती है। एक ग्राम में, एक बार में 60 ग्राम लेने से नहीं हो जाएगा। हर एक सेल के अंदर उसका अमाइनो एसिड होता है और वो लूज, मतलब अगर आप लेते हैं तो वो लूज भी कर रहा होता है, लेता है लूज कर रहा है, डायनामिक इक्विलिब्रियम पे होते हैं सेल्स। यानी कि अगर आप मसल सेल बोलेंगे तो एक तरफ मसल टूट भी रही है, बन भी रही है, टूट भी रही है, बन भी रही है। लिवर या दूसरे तरीके के सेल्स, इंटेस्टाइन टूट भी रही है रोज के, बन भी रही है, टूट भी रही है, बन भी रही है। तो अगर लॉस ग्रेटर है तो सेल वेस्टेज हो रहा है, गेन, गेन ग्रेटर है तो सेल ग्रोथ हो रही है। इसी को बोलते हैं हम कौन सी चीज में सबसे ज्यादा तेजी से कहां पर ये बनना और होता है, इंटेस्टाइनल म्यूकोसा सबसे पहले, सेकंड किडनी, थर्ड लिवर, फिर ब्रेन, फिर मसल। तो आपके अमाइनो एसिड एक्स्ट्रा लिए आपके इंटेस्टाइनल म्यूकोसा, फिर किडनी, फिर लिवर, फिर ब्रेन, फिर मसल पर टर्नओवर, प्रोटीन टर्नओवर बढ़ेगा किसका, इन हिसाब से। So contribution of amino acid pool is the turnover of body protein, intake of dietary protein, synthesis of non essential amino acid, non essential amino acid जो करता है लिवर। सेल्स के अंदर क्या हो रहा है याद रखो, नीचे से हमने क्या देखा, डेढ़ सौ तक के, एक से सौ से डेढ़, ए, डेढ़ सौ ग्राम रिजॉर्प्शन हुआ और सौ ग्राम अमाइनो एसिड पूल में आया। और इस सौ ग्राम में से लिटरली रोज का शरीर के अंदर जो फंक्शनल Proteins होते हैं, इस प्रोटीन को रोज बनने में प्रोटीन सिंथेसिस होता है तीन सौ से चार सौ ग्राम पर डे का, और रोज प्रोटीन टूटता भी है, टूटने में तीन सौ से चार सौ ग्राम पर डे टूटता भी है, बनता भी है, टूटता भी है, एक बैलेंस रखने की कोशिश करती है बॉडी। ओवरव्यू हमने देख लिया, डाइटरी या प्रोटीन आता है, बॉडी से प्रोटीन आता है, सिंथेसिस होता है, अमाइनो एसिड से कीटो एसिड बन सकता है, यूरिया बन सकता है, energy, glucose, fat, non essential. आप चाहते हो सिर्फ सिर्फ मसल बने, ऐसा नहीं होता बॉडी में। आपकी बॉडी उसे एनर्जी, ग्लूकोज, फैट और non essential amino acid, urea बनाने में भी यूज करेगी। सो प्रोटीन टर्नओवर टोटल बढ़ाओगे अगर ज्यादा अमाइनो एसिड, ज्यादा प्रोटीन लेके, तो बॉडी के जिन जो ऑर्गन्स उसको काम कर रहे हैं उस पर लोड तो बढ़ेगा ना। यानी गाड़ी ज्यादा चलाओगे तो गाड़ी पे लोड तो बढ़ेगा ना। शॉर्ट में, जिसको नहीं समझ में आया, शॉर्ट में जो खाया वो अमाइनो एसिड पूल में जाता है, उससे टिश्यू प्रोटीन बनता है और वापस टिश्यू प्रोटीन टूट के अमाइनो एसिड पूल में जाता है, और डेली बेसिस पे कुछ आपका एक्सक्रीट होता है as urea and N H four in urine and in stool, थोड़ा बहुत, और कई सारा एनर्जी, हीम, प्यूरिन एक्सेट्रा के लिए यूज होता है। तो प्रोटीन का ये इस्तेमाल होता है आपकी बॉडी में। तो ज्यादा प्रोटीन डालने से कुछ मात्रा में प्रोटीन वेस्ट भी होता है, कई मात्रा में भी होता है। तो अब सवाल आता है भी मैं कितना खाऊं फिर वेस्ट नहीं होना चाहिए।
है ना, कि how to give positive nitrogen balance, क्योंकि पॉजिटिव नाइट्रोजन बैलेंस का मतलब है ग्रोथ हो रही है, ग्रोथ हो रही है, या प्रेगनेंसी के टाइम पर आपको पॉजिटिव नाइट्रोजन बैलेंस से लगता है और ग्रोथ बना रही बॉडी को नीड ज्यादा, और खिलाओ और खिलाओ, या जब आप बीमारी से ठीक हो रहे होते हैं कॉन्वेसेंस फेज में, तब आपकी बॉडी पॉजिटिव नाइट्रोजन बैलेंस में जाती है। नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस का मतलब है आप बहुत स्ट्रेस पे हैं, मेटाबॉलिक स्ट्रेस में हैं, हमारे आपकी बॉडी के अंदर एसेंशियल अमाइनो एसिड नहीं है, आप कम प्रोटीन खा रहे हैं, आप भूखे रह रहे हैं, तब negative nitrogen balance. Nitrogen balance positive में तब भी हो सकता है अगर कोई ग्रोथ हार्मोन ले रहा है, टेस्टोस्टेरोन ले रहा है, एनाबॉलिक स्टेरॉइड ले रहा है, इंसुलिन ले रहे हैं, तो इंसुलिन पॉजिटिव बैलेंस करता है। इसलिए हर बार थोड़ा थोड़ा खाने के साथ कार्ब खाना अच्छा होता है, हल्का हल्का insulin generate, carb zero carb diet भी अच्छी नहीं है, है ना, थोड़ा बैलेंस डाइट बहुत जरूरी है। और स्टार्वेशन में जाओगे, वेस्टिंग डिजीज, फीवर, सर्जरी, कोई भी बीमारी होती जाती है, नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस पे जाओगे। या फिर आप कुछ ज़्यादा थायराइड हार्मोन्स खा रहे हो, वेट लॉस स्टेरॉइड्स, दूसरी दवाइयाँ खा रहे हो, तब भी नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस, वेट भी लॉस होता है, मसल भी लॉस होती है। इससे फिर आती है बात कि मैं कितना खाऊं, आप कितना खाओ, how much protein can a body use in a single meal for muscle building, implications for daily protein distribution. So ये एक meta analysis है 2018 का, जिसमें वहां तक कि एक दो नहीं 40 स्टडीज को, लेट मी टेल यू, ये 40 स्टडीज को आज तक की 4 5 10 16 18 20 30 28 31 35 29 40 स्टडी को बिना किसी फंडिंग के एनालाइज करके उन्होंने एक meta analysis करके आपको बता रहे हैं कि भाई कितना है खाना। कंट्रोवर्सी एग्जिस्ट करती है, बिल्कुल करती है, मगर क्या कहते हैं कि आपने कितनी भी स्टडी करके, ये पेपर ये है, पढ़ लेना अच्छे से, अब मैं ये अलग से नहीं समझाऊंगा। तो यहाँ पर ये क्या बनाना चाहते हैं कि एनाबॉलिक थ्रेशोल्ड क्या है। The objective was to review anabolic threshold for per meal protein intake, और कंक्लूजन वो उससे ड्रॉ करना चाह रहे हैं कि आप कितना खाएं कितना ना खाएं। तो इस स्टडीज का इनके पूरी सारे के सारे लेके उनकी स्टडी का कंक्लूजन क्या रहा, जो हम पहले कई चार साल पहले मैंने वीडियो बनाई थी, जिसका मैंने लिंक अपने पिछले वीडियो में दिया था, जिसमें मैंने बताया था कितना खाना है। चार साल पहले से ही हम ये बता के बैठे, कुछ समझता नहीं, कहीं सुनते नहीं, क्या कर सकते हैं। उन्होंने क्या बोला कि आपकी बॉडी के we conclude to maximise anabolism one should consume protein target intake of 0.4 gram per kg per meal, 0.4 gram per kg per meal across a minimum 4 meals in order to reach a minimum of 1.6 gram per kg body weight, और अपर लिमिट है 2.2 ग्राम पर kg body weight। तो पूरे दिन में 2.2 ग्राम पर kg body weight और एक मील का अपर लिमिट है 0.55 ग्राम पर kg पर मील। ये अपर लिमिट क्या मतलब, ज्यादा खाओगे तो एब्जॉर्ब नहीं हो रहा, हो रहा, जितना खाओगे उतना एब्जॉर्ब हो जाएगा। कई सारा स्ट्रेस पड़ेगा बॉडी पे, कई सारा वेस्टेज होगा आपकी बॉडी में एनर्जी बनाने के लिए, फैट बनाने के लिए, ग्लूकोज बनाने के लिए, यूरिया बनाने के लिए, यूरिन से निकलेगा। सो अननेसेसरी इतना ज़्यादा प्रोटीन मत खाओ, चार चार ग्राम, पाँच पाँच ग्राम या हर मील में साठ साठ ग्राम, इतना भी नहीं खाना है। 0.5 gram per kg per meal is very good, best है। 0.5 यानी अगर आप 70 किलो के हो तो 35 ग्राम पर केजी बॉडी पर 35 ग्राम पर मील खा लो। सौ, अगर दो ही मील खा रहे हो, तीन ही मील खा रहे हो। अगर आप 100 किलो के हो तो 50 ग्राम पर मील खा लो, या अगर तीन मील खा रहे हो, या 40 ग्राम पर मील, 4 मील खा लो, 5 मील खा रहे हो तो ये टोटल 0.2.2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट खाओ। नेचुरली एनहांस्ड एथलीट हो तो 3 ग्राम तक जाने का मतलब है, वो भी सिर्फ बल्किंग स्टेज पे, कटिंग पे ढाई तीन तक जाके चार चार पाँच पाँच लेने से बॉडी पे स्ट्रेस तो पड़ेगा ही। फिर liver function, kidney function test कराओ, पानी ज़्यादा पियो, क्योंकि every single metabolic reaction in your body happens with water. ठीक है ना? With this all knowledge, with this all thing, right, can you say कि protein doesn't get wasted? Can you say कि भाई आपकी बॉडी में प्रोटीन स्टोर होता है आपके इंटेस्टाइन में या कहीं भी? है नहीं होता। Can you say that the amount of protein you आपके ट्रेनर आपको कह रहे हैं वो लॉजिकल है? Then send this to your trainers, send it to all the trainers जो आपको गंद मलंद कुछ भी सिखा रहे हैं, और दे थिंक कि भाई they know everything because they have read something. Doesn't mean कि you have that knowledge जो एक, अ, 5 साल 10 साल से मेडिकल फील्ड में पढ़ पढ़ के अगर हमें आता है तो। I am not saying every doctor has the knowledge, but I am saying medically जब आप बात सुनते हैं तो कई सारे डॉक्टर्स हैं जो आज के डेट में ऐसी चीज़ें बोल रहे हैं। So take the reference and listen to, choose your teachers wisely. That's what I mean to say. No disrespect to anybody. Please share this as much as possible.